मुठी बंद बना की चलेंगे तो जिन्दा रहेंगे बरना सिखर जी जैसा हाल बहुत जगह हो जाएगा और उनकी क्या बात करें जिन्हें अपना हम भाई कहते हैं उन लोगों ने पूरी तरह से दिगंबर जैन धर्म की भजीती करने में कोई कसन नहीं छोड़ी शेरपूर से लेकर के और टैरपूर तक एक किताब आई है एक किताब कहीं पढ़ने को समझ में आए एक आदमी ने इसमें ऐसा खाका तयार किया है कि कैसे जैन धिगंबर जैन मंदरों को लूटा जाए कैसे उनको बदनाम किया जाए जैन समाज को कैसे नुकसान पहुचा जाए जैन समाज को यहां तर लिग दिया कि कोई भी स्वेतामबर बंदू जैन पर मुनियों को जगह नहीं देना रुकने की जगह नहीं देना कोई कारिक्रम नहीं करना रोटी बेटी का नहीं करना तो मैं आपकी जितने फेमस तीरत हैं सबसकर का कच्छा चिठा इसमें तयार किया है लूटने का यह भी स्रितंबार आप जो बने नहीं है और अरेली का भी नाम इसमें आ गया आप क्या करेंगे पचास से ज़्यादा तिर्थों की नाम है कई मूर्थियां है कई मूर्थियों को खोद-खोद करके अपने रूप में उढ़ा रहे हैं नाम लगा रहे हैं हमारा कि हम ऐसा कर रहे हैं अरे प्राचीनता only with dharm Vidik Sanskriti में भी स्विकार किया है् जगम बरहा बतरस्णा बुदITH-शन्द्रटव में भी स्विकार किया है उत्रद्धर सूत्र है और बड़े शूतर अन्द्रणत्व में भी स्विकार किया अकिरे से किस बात का कलेस कला, इतना वेमनस से ए आदमी क्यों बढ़ाने को पढ़ा है सारे समाज और सादू संतों में भुसन साय को हमने पिछले साल भी कहा था माइक से ही कहा था ख़बर पहुंच दे रही थी उस तर्थ कि भाई ऐसा मत करो, दूरियां बढ़ाने से क्या मिलेगा, गिंते के करोड भी नहीं है सुईतंबर दिगंबर सारे मिल जाओ करोड भी नहीं है और ऐसे में अगर ऐसे बैर के देस के बीज बोदोगे, तो कौन कहां कौन कहां से बयार करेगा, कौन कहां जीएगा, निगंबर मुनियों को भी पैदल चलना है, शृतंबर संतों को भी पैदल चलना है, औने मिधी गोच्री करना है एक दूसरे पर कीचर उचाल करके वहोगे का सारा समाज में कीचर हो जाएगा और फिर संतवादी लोगों के तो अलागी अपना पोपा बचता रहता ओ तो एक के पुछला बन जाएंगे बाकि उनके लिए कीडा कूडा कचरे फिर समाज चलेगा कैसे धरम चलेगा कैसे आप आजमी को पूछ रहे हैं कि परमार्स को पूछ रहे हैं शमंत्रबद्र जैसे आचारी उने खाका खोया एक खाका बनाया इसमें जो फिटो वो सादू उसको पूछो इसमें जो फिटो वो बगवान उसको पूछो इसमें जो फिटो वो दिगंबर सास्त्रा जिनवानी उसको पूछो आप कड़ क्या रहे एन्होंने तो समंत्रबद्र को भी अपने में सामिल कर लिया पहले वो दिगंबर थे फिर बीमार हो गए बीमार सही होने के बाद उस्वितमबर सादू बन गए ऐसी जूटी जूटी कहानिया कहां से धूड़के लाते हैं भगवान जाने क्यों आपस में इतना दूएस और गएमनस से बढ़ाने पर तुले हुए है अज गुरूपूर्ण माकी दो बात क्या करें माकी कागजी कागज देख लो महामबीर जी लिगंबर जेंग तीर्थ को सितमबर तीर्थ है और किस तरह के जूटे कागज तैयार किये जा रहे है जूटे है सुरुआत करना है सुनेल सागर को बदناम करना है सुरुआत कर दो महाराज जी अकले बैठे थे और एक महिला भी अकली बैठी थी पता नहीं तीन सार घंटे तक क्या बात हुई क्या काम हुआ सुरुआत करना है बस बाकी लोग आगे उसकी पूरी पिक्शर बना देंगे अगले देन मुबाइल पर भी आ जाएगा यह सुरुआत करना है कि सिर्फ नाम लेकर के बोलो वो हमारा है कल कोई वहाँ पर रसीद निकालने वाला मिल जाएगा थे हाँ हमने दान किया था देखो फिर एक कहने वाला मिल जाएगा हाँ हमारे गुरु आहां तपस्या किये थे यह देखो और फिर कोट केस भी हो जाएगा फिर आप चक्कर लगाते लगाते जूते घिस जाएंगे लेकिन चीज़ें निपढ़ते नहीं है सुईतम बर्दिगंबरों को आपस में बैट करके सारी चीज़े निपटाना चाहिए नहीं तो जैसी बेजजीती सिखर जी की हो रही है ग्रिनार की हो रही है पता नहीं कहां कहां तक किस इस्तर पर होगी अपने संख्यावल पर भी ध्यान दो गरोपात करवाने वाले उसमें जैनों का भी नमबर है कोई दूद के धुले नहीं है भले अधा परसेंट हो बचाईए बच्चों को बचाईए समाज को आगे बढ़ाईए बच्चा जनम लेता है ना मता हो बोले दूसरा आएगा तो कौन पालन करेगा फिगर बिगड़ जाएगा फिगर तो यूँ भी बिगड़ने बाला है दूसरा आएगा पहला आया था उसके आते ही इस तनमें दूद आया था की नहीं आया था उसे पिलाने के लिए मा की छाती में दूद आता की नहीं आता दूसरा आएगा तो भी दूधा जाएगा तीसरा आएगा तो भी दूधा जाएगा और जो आएगा वो अपना भान लेके आएगा सारी धर्ती को चलाने कर ठेका तुमने नहीं ले रखा है थोड़ा सजागो थोड़ा समझो कितने मूटियों को रंग दिया जाता है टाइम नहीं लगता है और बदल दिया जाता है